सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा पहलाग। मेरा नाम है उमा दोसाद। उम्मीद करती हूँ सभी लोग बढ़िया होंगे, मैं भी एकदम बढ़िया हूँ। तो हाँ, आज होली का चौथा दिन है और सुबह सुबह आज की ब्लॉगिंग जो हो रही है सुबह सुबह सात साढ़े सात से हो रही है। आप लोगों को दिखाती हूँ। आज पतिदेव जी जा रहे हैं पिनात, आप लोगों को दिखाएंगे पिनाथेश्वर की होली कैसे होती है हमारे वहाँ की। तो ये रेडी हो गए, इनके पीठ में दिखाइए एक बैग रखा है, पानी की बोतल, प्रसाद रखा हुआ है, रेडी हो गए हैं। और वहाँ पे चाचा जी, आज हमारे घर पे भी होली आ रही है, इसीलिए चाचा जी रेडी हो गए हैं सुबह सुबह काम करने के लिए अपना। यहाँ पे बन रही हैं पूड़ियाँ, ये देखिए बना लिए इनने नाश्ता करके अब जा रहे हैं ये। और आज आपको दिखाऊंगी मैं कि कैसे रहती है पिनाथेश्वर की होली, बने रहे मेरे साथ। अब हम लोग तो नहीं जा रहे हैं तो पतिदेव जी बना के लेके आएंगे वीडियोस। और सुबह सुबह चाचा जी, चाचा जी हाय।
आए बेटा सबको हाथ बसू हाँ क्या काटो।
तो दे हाँ, तो आज हमारे घर में भी होली है, लेडीज़ की महिला होली जो होती है वो घर पे आ रही है, तो इसीलिए सुबह सुबह तैयारी शुरू हो गई है जोरों शोरों से। सबसे पहला काम चाचा जी ने पकड़ लिया है। तो आप ये जाने लगे हैं अपना रेडी होके अपने दोस्तों का वेट कर रहे हैं। तो आज आप लोगों को दिखाएंगे हमारे यहाँ के पिनाथेश्वर महादेव की होली कैसे होती है यात्रा। बहुत लंबी यात्रा है क्योंकि खड़ी चढ़ाई होती है, काफ़ी दूर है जंगल में। तो आप लोगों को दिखाएंगे पहाड़ में, आज बहुत सुंदर से व्यू आएंगे वहाँ पे। चलो बने रहें फिर वीडियो में। पतिदेव जी पहुँच गए हैं कैलपार देवता का मंदिर, एक छोटा सा मंदिर है हमारे गांव का। तो यहाँ पे माता भगवती का मंदिर है, यहाँ पे आठों पूजा होती है, एक साल यहाँ होती है, एक साल छानी गांव में होती है, एक मंदिर हमारा छानी गांव में भी है। तो ये देखिए ऊपर को चढ़ रहे हैं जेठ जी और हेमू, और ऊपर चलते चलते सभी लोगों का वेट भी कर रहे हैं, धीरे धीरे जा रहे हैं अभी। और यहाँ से देखिए सुंदर सा नज़ारा हमारे गांव का, हमारे खेत खलिहान दिख रहे हैं यहाँ से। और यहाँ अभी आलू की खेती हो रखी है, कहीं कहीं पे गेहूं बो रखे हैं और रोड पे पहुँच गए हैं। ये यहाँ पे एक छोटा सा होम स्टे भी है, घूमने के लिए आओ तो कभी ठहर सकते हैं आप। देखिए और यहाँ से कितना सुंदर नज़ारा दिख रहा है आपको। और ऊपर चलते चलते अब आधे रास्ते में पहुँच गए हैं ऊपर ये। और यहाँ पे देखिए यहीं से जो ऊपर साइड से है वहीं से ऊपर से ही पानी बहते बहते नीचे को कोसी नदी बनती है यहीं से ऊपर से। और ये सभी लोग जा रहे हैं आगे को और पीछे से भी आ रहे होंगे सारे लोग। ये सभी होलियार हैं हमारे। ये देखिए ये आगे आगे जाएंगे। और यहाँ पे देखिए मुख्य जो पानी का स्रोत है हमारे गांव को आता है, यहीं से आता है पानी। ये देखिए जंगलों से होते होते नीचे नीचे को आते हुए यही पानी है स्रोत हमारा। और ये देखिए ये लोग पहुंच गए हैं ऊपर। और ये देखिए जंगलों में कितने सुंदर बुरांस के फूल खिल रखे हैं। और ये देखिए जेठ जी अभी फूल भी तोड़ रहे हैं, बहुत ही अच्छा। और आगे आगे पतिदेव जी जा रहे हैं, किसी को वीडियो बनाने के लिए दिया होगा पतिदेव जी ने। देखिए काफ़ी अच्छा लग रहा है। और उनको फूल दे दिया है और पकड़ रहे हैं, काफ़ी अच्छा लग रहा है। देखिए अब कितने अच्छे फूल खिल रखे हैं।
और ये देखिए बहुत ही अच्छा है। और देखिए ऊपर को आप चढ़ाई लग गई है, अब ऊपर को चढ़ाई। और यहाँ पे देखिए पानी पी रहे हैं, यहीं से जो होता है हमारे घर गांव को पानी आता है। और यहाँ पे सभी लोगों को प्यास लगी है तो थोड़ा आराम भी करेंगे और पानी भी पियेंगे। और ये देखिए ऊपर को चढ़ रहे हैं, काफ़ी बुजुर्ग लोग भी गए हुए हैं। ये हमारे चाचा जी और जेठ जी सभी लोग ऊपर को जा रहे हैं मंदिर में, पिनाकेश्वर मंदिर में। और ये देखिए, ये देखिए पहले यहाँ जो काफ़ी पहले जो होते थे खरक होते थे, यहाँ पे गाय बच्चियों को गर्मियों में ले जाते थे और सर्दियों में क्योंकि वहाँ काफ़ी ठंडा होता तो नीचे ले आते थे। ये देखिए सुन जंगल, अब घने जंगलों के बीच में आ गए हैं वो लोग। यहाँ पे काफ़ी चीड़ के पेड़ हैं और थोड़ा सा रेस्ट कर रहे हैं। यहाँ पे यहाँ से चढ़ाई लग गई है, लोगों को काफ़ी थक चुके हैं, देख सकते हैं आप लोग। काफ़ी थकने के बाद ये लोग वेट भी कर रहे हैं, कोई पीछे होगा उसका वेट भी कर रहे होंगे। और देखिए इनका फेस छोटा सा। और यहाँ देखिए ये पहुँच गए हम गैबच्छी थान और ये मंदिर में। और अभी यहाँ ऊपर जाते टाइम पे घास चढ़ा रहे हैं सारे लोग, ये देखिए सारे लोग घास चढ़ा रहे हैं। और ये देखिए नौनी ढूंढ नाम से जाना जाता है। यहाँ पे बोलते हैं कि जो तलुए पे ये मक्खन होता है नौनी, उसको लगा के जो इसके ऊपर सीधे चल जाता है उसको पुत्र की प्राप्ति होती है। और ये देखिए काफी थक चुके हैं, अब यहाँ से पूरा ऊपर खड़ी चढ़ाई है, सीढ़ियां हैं, काफी सीढ़ियों पर चढ़ने के बाद ये आ गए हैं गणेश जी के मंदिर में। सबसे पहले गणेश जी का मंदिर के दर्शन होते हैं गणेश जी के। अब सभी लोग यहाँ पे दर्शन करेंगे, फिर अपने यात्रा पे आगे बढ़ेंगे। और यहाँ पे आपको छोटे-छोटे मंदिर भी काफी दिखने को मिलेंगे। और ये आ गया है हमारे पिनाकेश्वर महादेव का पहला गेट। ये देखिए काफी अच्छा लगता है और काफी ऊपर है, तो यहाँ पे काफी ठंड भी होती है और काफी अच्छा व्यू आता है यहाँ से। आप लोगों को दिखाएंगे आगे वीडियो में, बने रहे मेरे साथ। सामने आपको नए धर्मशालाएं देखने को मिलेंगी क्योंकि रात को रहने के लिए पूरी व्यवस्था की जाती है। और सामने देखिए हिमालय के दर्शन एकदम आंखों के सामने मनमोहक दृश्य दिखाई दे रहा है। और आपको देखिए छोटे-छोटे धर्मशालाएं भी मिलेंगी। और यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग सामने देखिए कितना सुंदर व्यू आ रहा है एकदम आसमान में, ऐसे बादलों के बीच में। देखिए मंदिर काफ़ी चढ़ाई पे है, तो यहाँ पे देखिए चाचा जी लोग सभी लोग मंदिर में पहुँच चुके हैं और आप सभी लोग जूते चप्पल उतार रहे हैं और यहाँ पे मंदिर की घंटी बजा रहे हैं चाचा जी। काफ़ी देखिए एज काफ़ी हो चुकी है, तब भी मंदिर में भोलेनाथ का जिसको बुलावा आता है वही जा पाता है। और सभी लोग यहाँ पे जूते चप्पल उतारने के बाद ये देखिए ये जो हैं सारे लोग पहले आ चुके हैं क्योंकि अब ये होलियार जो है बाद में आएंगे, उनके लिए ये जेठ जी बता रहे हैं कि जो अभी होलियार आएंगे उनके लिए चाय पानी की व्यवस्था की जाएगी यहाँ पे, और यहाँ पे खाने पीने की उनकी व्यवस्था की जाएगी क्योंकि जो वो तो थक हार के आएंगे। आप लोग देख सकते हैं काफ़ी यहाँ पे आग भी जला रखी है। अब ये यहाँ पे खाना पीने की व्यवस्था करेंगे। और यहाँ पे देखिए पतिदेव जी और ये घंटी बजा रहे हैं मंदिर की। और यहाँ पे सोलर पैनल लगे हुए हैं लाइट की व्यवस्था के लिए क्योंकि काफ़ी चढ़ाई पे और लाइट की और कोई सुविधा नहीं है यहाँ पे क्योंकि काफ़ी चढ़ाई पे है ये मंदिर। और ये देखिए आप लोग ये मंदिर जो है आपको मिलेगा चौदह सौ अड़तीस ईस्वी में बनाया गया है, ये मंदिर की स्थापना की गई है। आप लोग देख सकते हैं उस टाइम पे भी देखिए कितनी शक्ति होती है। देखिए आप लोगों को काफ़ी चढ़ाई पे मंदिर, और आप लोगों को ये मंदिर कम से कम हमारे घर से बारह किलोमीटर के उसमें आपको दो तीन किलोमीटर समतल एरिया मिलेगा और खड़ी चढ़ाई मिलेगी। छः सात किलोमीटर आपको खड़ी चढ़ाई के चढ़ने के बाद इस मंदिर के दर्शन हो पाएंगे। ये आपका लास्ट गेट में पहुंच चुके।
तो हम लोग मंदिर के प्रांगण में पहुंच चुके हैं, जो मुख्य मंदिर है यहाँ का पिनाकेश्वर महादेव का। सामने आपको दिख रहा है मंदिर का प्रमुख द्वार। जय भोले बाबा, जय पिनाकेश्वर महादेव की जय हो। सभी को ये रक्षा करना, सबको को सद्बुद्धि देना। और सामने नंदी महाराज, और यहाँ पे जो हमारे पुराने महंत जी थे उनकी प्रतिमा भी लगाई गई है। और ये देखिए काफ़ी अच्छा है। ये है हमारा मुख्य मंदिर परिसर। और सभी लोग यहाँ पे आके पूजा पाठ करके अपना हाथ पाथ जोड़ के सभी लोग आप थोड़ा सा इधर उधर देख रहे हैं, घूम रहे हैं, क्या करेंगे कैसे करके डिसाइड कर रहे हैं। और हुलारों का इंतज़ार भी हो रहा होगा। और ये जो है, जो हमारा मंदिर है उसका पीछे का व्यू है। ये पीछे का द्वार है, इसमें तीन द्वार है मंदिर के अंदर। और ये साम पीछे एकदम बैक साइड है मंदिर के। और यहाँ से देखिए कुछ बच्चे यहाँ पे भी बैठे हुए हैं, बच्चे भी इंतज़ार कर रहे होंगे, अपने आपस में बातचीत कर रहे हैं। और ये देखिए यहाँ से भोले बाबा का पीछे का हिस्सा, मंदिर का पीछे का हिस्सा है। और सामने देखिए आपको हिमालय पर्वत दिख रहा होगा। और आप लोग मुझे बता दें कि ये चौदह सौ अड़तीस ईस्वी पूर्व से ये मंदिर की स्थापना की गई है। और सामने हमारे मंदिर नंदी महाराज। और देखिए यहाँ पे किसी के पीछे कोई डॉगी भी आया। और यहाँ पे हमारा प्रसाद बन रहा है होलियारों के लिए और भोग लगाने के लिए। भोले बाबा को, पिनाकेश्वर महादेव को भोग लगाने के लिए यहाँ पे प्रसाद तैयार किया जा रहा है। और यहाँ पे देखिए बोलते हैं ना, श्रद्धा में ही भक्ति में शक्ति होती है करके। और यहाँ पे जेठ जी चाय ले जा रहे हैं, सभी लोगों को चाय पिला रहे हैं क्योंकि सभी लोग थक चुके हैं। अब सबसे पहले ऊपर आके सभी लोगों ने, उनके कुछ लोगों ने कुछ काम किया। और ये हमारे गांव के बड़े बुजुर्ग हैं, उनको चाय पिलाई जा रही है क्योंकि काफ़ी थक चुके हैं। जैसे कि मैंने बताया आपको काफ़ी दूर है। और ये जो चूल्हा है वो मिट्टी में गड्ढा खोद के बनाया गया है। जो उत्तराखंड के होंगे उनको तो पता ही होगा कि कैसे बनाया जाता है मंदिरों में चूल्हा करके। और यहाँ पे जो है खिचड़ी ताऊ जी तैयार कर रहे हैं, मांस उसमें पत्थर कंकड़ ढूंढ रहे हैं, फिर प्रसाद तैयार करेंगे। खिचड़ी का भोग भी लगता है पिनाकेश्वर महादेव में। और यहाँ पे गुड़ को बारीक से बनाया जा रहा है, बारीक किया जा रहा है क्योंकि हलवा में डालने के लिए। और पानी गर्म पानी यहाँ पे तैयार किया जा रहा है, पानी गर्म पानी हो रहा है यहाँ पे क्योंकि हलवे में डालने के लिए और साथ में खिचड़ी बनाने के लिए। और पीछे देखिए कितना सुंदर व्यू आ रहा है।
आसमान में बादल छाए हुए हैं। देखिए यहाँ का व्यू कितना साफ सुथरा लग रहा है। और यहाँ पे जो पुराने टाइम पे हमारे सासू लोग और दादी लोग थे जो पुराने, वो लोग यहाँ से अपने गाय बच्चों को पालने के लिए हरा चारा लेके जाते थे। उस टाइम के बाद सोच के ही मतलब अजीब सा लग रहा है कि कैसे किया होगा, लेकिन ये बात सच है। और यहाँ से सामने आपको बूढ़ा पिनात दिख रहा है, ये भी भोले बाबा का बूढ़ा पिनात बोलते हैं। ये जो मंदिर है ये जवान पिनात नाम से जाना था। और साथ में देखिए होली होलियार आ गए हैं, हमारी होली आ चुकी है मंदिर में। और जो होलियार हैं वो लोग, जो मैंने आप लोगों को गणेश जी और पहला गेट बताया था, उस वहाँ पे सभी होलियारों का वेट करते हैं और इकट्ठा फिर होलियार जितने भी होती हैं, क्योंकि ये जो होली होती है ये तीन चार गांव के साथ में इकट्ठा, वहाँ से साथ में इकट्ठा जाती है होली ऊपर की ओर, मंदिर प्रांगण की ओर। और तो इस होली में कांटई, रयाण, छानी, दो तीन गांव के सभी होलियार होते हैं। और देखिए यहाँ पे साथ में आपका निशान, नांगड़, नांगरा, निशान जाते हुए भक्ति में झूमते हुए सभी लोग होली गाते हुए भोले बाबा के दरबार में जा रहे हैं होली मिलने के लिए भगवान जी को। और वहाँ पे देखिए ये जो प्रमुख द्वार है वहाँ पे होली पहुँच चुकी है। अब यहाँ पे मंदिर प्रांगण में होली के गीत, मंगल गीत गाए जाएंगे, होली गाई जाएगी और साथ में भजन कीर्तन हो जाएगा। और उसके बाद फिर ये लोग अपना प्रसाद ग्रहण करेंगे। और जो लोग, जो भी यहाँ प्रसाद खिचड़ी और हलवा बनाया गया है उसको प्रसाद के तौर पे सभी लोग लेंगे। और उसके बाद फिर ये देखिए ये जो है हमारा होलियार पहुंच चुके हैं मंदिर प्रांगण में। अब यहाँ पे पूजा पाठ होगी, फिर प्रसाद को खाएंगे यहाँ पे सभी लोग, प्रसाद जो बनाया गया है जो भी। और यहाँ पे सामने होला जो होली है वो नीचे आ गई है मंदिर में दर्शन करने के बाद। ये जो मंदिर है ये रुद्रधारी का मंदिर है, हमारे गांव से दो तीन किलोमीटर की दूरी पे है। तो ये तो चढ़ाई पे नहीं है, कभी कौसानी आते हैं तो आप लोग इस मंदिर के दर्शन कर सकते हैं। कौसानी से काफ़ी नज़दीक है। और जो आपको ये दिख रहा है वाटरफॉल होता है, इसमें बरसात के टाइम पे काफ़ी अच्छा झरना बहता है यहाँ पे। काफ़ी पर्यटक भी आते हैं यहाँ, ये घूमने का काफ़ी अच्छा स्थान है। और ये देखिए पतिदेव जी यहाँ पे अपना हाथ मुंह धो रहे हैं, फिर दर्शन करेंगे भोलेनाथ का। देखिए काफ़ी सुंदर अच्छा व्यू है। तो आज की वीडियो आप लोगों को कैसी लगी प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करके ज़रूर बताइए है। मिलते हैं आपसे एक नए ब्लॉग के साथ। देखिए पत्थर की श्रृंखलाएं काफ़ी घनी। देखिए यहाँ पे हमारे इसको भ्यो बोलते हैं। हमारी पहाड़ी उत्तराखंड, जो उत्तराखंड के कुमाऊँ के होंगे तो उनको तो पता ही होगा कि इसको क्या बोलते हैं। तो चलिए फिर आप वीडियो को, आज की वीडियो को यहीं तक रखते हैं। Okay, bye bye.